हेलो व्यूवर्स आज मैं आप सबको बताने वाला हूँ कि किया सोनेट में वायलेस एंडॉड ओटो कैसे गरेंट करते हैं owers एक ही यूसरी से।क्साशा है एक है यूस भी से करो। ए तुसरह है वायिस्ली करो। यूसदी से सब अपको मैंने कलर वीडियो बता दिया था एक साफिजितीजिए छी बस आफे कर थी खुरूपr抓h चालो हो जाता है बट जो वायरलेस है वो थोड़ा सा ट्रीक है जब मैंने कार भाई किया था तब मुझे गाइट करने वाला कोई नहीं था तो मैंने बहुत इसमें रिसेर्च किया बहुत सारे वीडियो भी देखा एंड फाइनली मुझे वह सलुशन मिल गया तो मैं आपके स स्टेप्स में वह सलुशन लेकर आया हूँ वायरलेस एंड्रोइड ओडो का एक और फाइदा होता है आपको जरूरी नहीं है कि आप इतना बड़ा सा केबल लेके घूमो अब बस कार में एंटर करते हो और आपका जो फोन है वह आपके इंफोटीन में सिस्टम से करनेट हो होगे यहां पे जो फोन दिक्रहा हो मेरा पोन है आपको क्लिक करना एड़ n कार तडिया है यहां पर लिस्ट आती उसमें दिखता है किया बट जब मैं उस पर किल्क करोंगा यह से 1st ओप्शन है किया मैं क्लिक करो तो यह error को कैसे solve करते हैं यह मैं आपको अभी बताऊंगा सबसे पहले मैं आपको अपनी phone screen share करता हूं सबसे पहले हम जाएंगे play store पे play store पे जाने के बाद एक application है android auto for phones तो यह play store मैंने open कर दिया मैंने search कर लिया android auto for phone screens मैं आपको description box में इसकी link दे दूँगा इस पे click करने के बाद left side में एक आपको app drawer दिखता है तीन lines जो दिखरी आपको उस पे आप click करोगे नीचे आपको settings दिखती है आप settings पे click करो नीचे सख scroll करो वहाँ पे आपको option दिखता है version का आप उस पे click करो 10 times one one two three four five six seven eight nine ten तो अभी एक क्लिक करने के बाद एक option देता है allow development settings ओके दबा दो उसमें बस यह कि यह application आपके phone को hang कर सकता है तो मैंने इस पे okay दबा दिया ओकी दबाने के बाद राइट सेट में जो तीन डॉट से आप उस पे click करोगे एंड वहाँ पे आपको developer settings नाम का button activate हो गया आप उस पे click करते ही आपको fourth या fifth option दिखता है add wireless projection to settings अब इस पे click करोगे then दिखते है magic मैंने click कर दिया है एंड मैं application से भाहर आ गया हूँ exit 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 okay back exit कर दिया हमेने अब मैं आपको बताता हूँ फिर से मेरे infotainment system पे क्या option आ रहा है पहले जब हमने यह सब settings नहीं किये थे तभी भी same option था बट जब हम यहाँ पर click करेंगे तो देखते है कि Redmi Note 8 का option आता है या नहीं चलो ठीक है आप देख सकते हो पहले सिर्फ मेरा phone दिख रहा था बट अभी Redmi Note 8 projection भी दिख रहा है यह देखें यहाँ पर यह phone connect हो गया है मैं आपको सिर्फ अभी map पर आकर दिखा था बिकॉद मैंने functions तो आपको कल वाले वीडियो में बता दिये थे जो आपको आपको आइब बटन पर देख रहा है बट मैं अभी आपको बता जाता हूँ कि यह बाकी सब options इसमें चल रहे हैं या नहीं Android Auto के आप देख सकते हो Android Auto and Map दोनों active है तो लेट उस click on Android Auto देखते है map चलो होता है या नहीं तो यह map easily connect हो गया है तो लेट उस try one more feature of Android Auto map पे meanwhile अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब किजिए और हमारे वीडियो को लाइक किजिए तो जैसे आपके USB cord connect करने के बाद functions काम करते है Android Auto के same to same वैसे ही हर एक function काम करते है wireless में भी तो अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए हमारे वीडियो को लाइक किजिए और comment box में हमें सरुरूर बता है thank you for watching our video bye bye